तो घर और किचन के काम में अगर हम लोग थोड़ी सी टिप्स एंड ट्रिक्स की मदद ले लें तो हमारा डेली के काम जो है ना बहुत ही ईजी लगने लगता है। हम लोग बड़े ही आराम से सारे काम जो है फटाफट से निपला, निपटा लेते हैं। दोस्तों कुछ ऐसे ही टिप्स एंड ट्रिक्स लाए हैं जो कि डेली लाइफ में आपको बहुत ही ज़्यादा काम आएगा, साथ में बहुत सारी बचत होगी, टाइम तो बचेगा ही। दोस्तों चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन कर लीजिएगा। दोस्तों हेलो दोस्तों, मैं हूं आपकी दोस्त प्रियंका। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं फटाफट से और देखते हैं आज की पहली टिप्स। वो इस तरीके से जब भी हम लोग को की में रिंग डालना होता है, चाबियाँ वगैरह डालनी होती है ना, तो हमारे हाथों में जो नाखून में बहुत ही ज़्यादा दर्द हो जाता है और हमें बहुत ही ज़्यादा परेशानी होती है। जब भी आपको नए बदलने हो या फिर इसे निकालने हो या डालने हो, तो यहाँ पे एक छोटा सा ट्रिक लाई हूँ जिससे आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलेगा और बहुत ईजी हो जाएगा, आपके नाखूनों में दर्द भी नहीं होगा। आपको क्या करना, फिर यहाँ पे देखिए मैंने एक रुपये का सिक्का ले लिया, ठीक है। अब इसकी हेल्प से देखिए हम लोग कितने आसानी से जो है इसमें कॉइन्स जो है कितनी आसानी से जो है हम लोग चाबियाँ इसमें डाल देंगे। दोस्तों इस तरीके से देखिए हमने इस तरीके से लगा दिया, ठीक है। अब क्या करना दोस्तों, अब जो है हमें इसकी हेल्प से ही हमारे बिना नाखूनों में दर्द हुए ही ये देखिए बड़े ही आराम से जो है आप इसमें डालते जाएंगे और ये आपको हाथों में बिल्कुल दर्द भी नहीं होगा। ये कुछ इस तरीके से ये देखिए अब यहाँ इस तरीके से फंसा दीजिए एंड then एक बार फंसाने का ही टेंशन रहता है एंड then जो है बहुत ही अच्छे से आप की में डाल सकते हो, है ना। तो यहाँ पे आप इसका यूज करके आप अपने नाखूनों के दर्द को कम कर सकते हो बिना नाखून में दर्द किए भी। अब बड़े ही आराम से जो है इस तरीके से देखिए आपको सिक्का फंसा देना है। अब देखिए बहुत ही आराम से आप चाबियाँ जो है डाल सकते हो। नहीं तो क्या होता है ना, उतनी देर जो है हमें नाखूनों से इसके हटा के रखना पड़ता है। अब देखिए सिक्के की वजह से कितने अच्छे से फैल हो जा रहा है। अब सिक्का हटा दीजिए एंड then इस तरीके से आप ये निकाल दीजिए। हो गया ना हमारा काम इजी। तो कैसा लगा ये आइडिया आप लोग ज़रूर बताइएगा। इसी तरीके से अगर आपको निकालना हो तो आप इस तरीके से ही निकाल सकते हो। एक पहले इस तरीके से सिक्का फंसा दीजिए, ठीक है। अब सिक्का फंसाने के बाद आपको बड़े ही आराम से जो है इस चाबी को अच्छे से निकाल भी सकते हो, ये कुछ इसकी हेल्प से, है ना। ये कमाल के आइडिया बिना नाखूनों में दर्द किए। तो अच्छा लगे तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा फ्रेंड, और चैनल पर नए आए हैं तो ज्वाइन भी कर लीजिएगा। दोस्तों हमारी आज अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है तरीके से छोले से रिलेटेड। अक्सर क्या होता है जब भी हम लोग छोले जो है स्टोर करके रखते हैं ना, तो जो ये जो छोले ऐसी चीज़ें ना बहुत ही जल्दी ये ख़राब हो जाते हैं, इसमें बहुत ही जल्दी कीड़े लग जाते हैं, जो काले वाले कीड़े होते हैं ना, और सारे चने जो खा जाते हैं। जैसे ही आप खोलते हैं और जल्दी जल्दी उसे पका के ख़त्म नहीं करते हैं ना, ये कीड़े लगते हैं। दोस्तों आज मैं एक ऐसा टिप्स बता रही हूँ जिससे कि आप इसे सालों महीनों छः महीने तक आराम से इसे रख सकते हो। इसके लिए आपको क्या करना है, इस तरीके से कंटेनर में भर लेना है, ठीक है। कंटेनर में भरने के बाद दोस्तों एक छोटी सी ट्रिक करना है आपको।
इसके लिए यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया है इस तरीके से जो एल्युमिनियम फॉइल होते हैं ना, उसको मैंने इस तरीके से रोल करके एक लड ये बना दिया, इस तरीके से गोली बना दिया, ठीक है। बस इतना दो चार इसमें डाल दीजिए। अब देखिए कि इसमें कभी भी कीड़े मकोड़े नहीं लगेंगे, बहुत ही अच्छे से काफ़ी ज़्यादा दिनों तक ये सेफ़ रहेंगे। आप आजमा के देखिएगा ज़रूर, बहुत ही अच्छी टिप्स हैं, ठीक है। देखिए मेरे दो महीने से रखे हुए हैं ये चने, बिल्कुल भी ख़राब नहीं है, मैं इस तरीके से करके। तो हमारी अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से जो गोगल्स चश्मे होते हैं ना, हमारे घर में ऐसे कुछ सदस्य होते हैं जिनके आंखों पे चश्मा चढ़ा रहता है पावर की वजह से, आंखों में कमजोरी की वजह से। दोस्तों होता क्या है कि इस तरीके डेली यूज करने से ना चश्मे में थोड़े बहुत दाग धब्बे पड़ जाते हैं और डेली की सफाई से जो बिल्कुल क्लीन नहीं होते, धीरे धीरे जो है वो उनके जो ग्लासेज होते हैं ना, इसके जो शीशे होते हैं वो डल पड़ने लगते हैं। यहाँ पे एक छोटा सा टिप्स बता रही हूँ आपको, जिससे कि जो ग्लास है बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाएगा और आपको जो है बहुत ही अच्छा लगेगा इससे आपको फिर से देखने में। यहाँ पे छोटा सा टिप्स ले रही हूँ दोस्तों, आपको क्या करना है, यहाँ पे देखिए मैंने ले लिया इस तरीके से सिरका, वाइट विनेगर सिरका। आप जो है ना इस तरीके से मैं कॉटन कपड़े ले ली हूँ, साफ़ वाला होना चाहिए, क्लीन वाले, इस तरीके से इस पर ले लेना, ठीक है। अब दोस्तों अभी जो है ना नॉर्मली जो साफ़ करते हैं आप इससे साफ़ करेंगे ना, देखिए कितना ज़्यादा फ़र्क आएगा, बहुत ही अच्छे से चमक जाएगा आपका ग्लासेस जो है। ये देखिए इस तरीके से आपको इससे साफ़ कर लेना। ये देखिए
देखिए फ्रेंड बहुत ही अच्छे से चमक जाएगी और बिल्कुल नए के नए लगेंगे देखने आपको शाइनिंग सी आ जाती है इससे। आप ट्राई ज़रूर कीजिएगा। जितने भी दाग धब्बे पड़ गए हैं ना इस पर सारे आप अच्छे से क्लीन कर पाओगे इस तरीके से। इसका साफ करने का तरीका क्या है फ्रेंड्स, आप इसे गोल गोल घुमाते हैं ना, तो एक काम कीजिए, आप इसे एक ही डायरेक्शन में इस तरीके से पोछेंगे ना, आपको गोल गोल घुमा के छोड़ना नहीं है, इसे इस तरीके से पोछ के इस तरीके से साइड से निकाल देना। तब जाके इसमें जितने भी धूल मिट्टी रहती है ना वो सारे ही सारे क्लीन हो जाते हैं। अब देखिए चश्मे हमारे कितने ज़्यादा क्लीन हो चुके हैं, आप लोग यकीन नहीं करेंगे कितने ज़्यादा इसमें शाइनिंग आ चुकी है। तो है ना ये कमाल का आइडिया, आप लोग जरूर ट्राई करना, अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा।
हमारी अगली जो टिप्स है फ्रेंड्स वो है इस तरीके से नमकदानी से रिलेटेड। अक्सर आपने देखा हो नमकदानी में हम लोग नमक रखते हैं और इसे छिड़क के हम लोग खाना में यूज करते हैं, बट दोस्तों होता क्या है कुछ ही दिनों बाद है ना इसे जैम पड़ जाती है और इसमें नमक जो है आ, क्या होता है मॉइस्चर आ जाता है, नमी आ जाती है और ये ढेले ढेले बन जाते हैं और बहुत सारे नमक जो है जम जाते हैं। इसके कारण क्या होता है दोस्तों, जब भी हम लोग गरम गरम खाने में इस तरीके से नमक डालते हैं ना तो इसमें भाप लगती है, भाप लगने की वजह से अंदर तक नमी चल जाती है और इसकी वजह से सारे नमक जो है बैठ जाते हैं और ढालते हैं तो झड़ती नहीं है अच्छी तरीके से। यहाँ पे एक छोटा सा टिप्स करना है आपको फ्रेंड्स, देखिएगा बहुत ही ज़्यादा यूजफुल है, बहुत ही ज़्यादा काम आएगा। यहाँ पे मैंने क्या किया, यहाँ देखिए इस तरीके से जो छोले दाने होते हैं ना, मटर मटर के दाने हो गया, चने वाले छोले वाले जो दाने होते हैं बड़े वाले, इस तरीके से हमें ले लेना है तीन चार, इसमें इस तरीके से डाल दीजिए। ये जो चने हैं दोस्तों इसके नमी ऑब्जर्व करने में इसकी हेल्प करेगा और इससे जो है कभी भी ढेले नहीं बनने देंगे। ढेले नहीं बनेंगे तब बहुत ही अच्छे से नमक जो है इसको अच्छे से ढाल सकोगे और यूज कर पाओगे। ये देखिए ये जो चने हैं ना इसको ढेले कभी बनने नहीं देंगे और बहुत ही अच्छे से नमक ढाल सकोगे। तो कैसा लगा ये आइडिया आप लोग जरूर बताइएगा। आशा करती हूँ टिप्स एंड tricks आपको बहुत ही अच्छा लगेगा।
तो यहाँ पे देखिए मैं एक बॉल में जो इस तरीके से पानी गर्म कर रही हूँ, ठीक है। अब इसमें दोस्तों मैं डाल दूँगी थोड़ा सा चाय पत्ती, कुछ इस तरीके से एक चम्मच के, एक फुल चम्मच जो होता है ना टी स्पून, उससे मैंने भर के इसमें चाय पत्ती डाल दिया। अब इसे अच्छे से मैं उबाल आने देती हूँ, ठीक है। मैं ऐड कर रही हूँ ये जो खाने वाले सोडे होते हैं ना, उसमें आधा चम्मच के करीब मैं इसमें इस तरीके से डाल दिया। अब इसे दो मिनट के लिए ऐसे ही खोलने देते हैं। फिर दोस्तों अब ये देखिए बहुत अच्छे से खोल चुकी है। अब मैं इसे बंद कर दे रही हूँ, ठीक है। तो अब ये जो हमारा मिक्सचर है ना बहुत ही अच्छे से ठंडा हो चुका है, हल्का गर्म, मतलब कि पूरी तरीके से नहीं, हम लोग जैसे कि यूज कर सकें। अब क्या करना फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं इसमें मिक्स कर रही हूँ थोड़ा सा इस तरीके से कोलगेट, ठीक है। अब इसे जो अच्छे से चला लेना, इसे अच्छे से मिक्स कर लेना। अब दोस्तों इसका यूज कैसे करना हमें, बहुत ही अच्छा सा ये सॉल्यूशन बन के हमारा जो है रेडी हो चुका है। यहाँ पे हमारे पास जितने भी ज्वेलरी होते हैं ना, गोल्ड वाले जो होते हैं, हम लोग ले जाते हैं सोनार के पास इसे साफ़ करवाने के लिए। बट ऐसी गलती बिल्कुल मत कीजिए, आप सोनार के पास कभी मत ले जाइए दोस्तों। इससे जब आप घर में इस, इस तरीके से साफ़ करेंगे ना तो आपके काम तो होंगे ही, साथ में पैसे ही बचेंगे। और सोनार लोग क्या करते हैं, इसे साफ़ करने से ज़्यादा जो है ना इसे झाड़ लेते हैं और ये आपको पता भी नहीं चला कि कब आपके सोने जो है इसमें से कितने कम हो गए। यहाँ पे इस तरीके से थोड़ी देर के लिए इसमें छोड़ दीजिए एंड देन जो है इसे आप अच्छे से साफ़ करिए। देखिए दोस्तों अब पाँच मिनट हो चुका है। अब हमारा हाथ जो है इस तरीके से सह सकता है, इसे थोड़ा गर्म तो रहेगा ही। अब इस तरीके से एक ब्रश ले लीजिए आप। ब्रश अगर इस तरीके से टेढ़े करके रखेंगे ना तो ज़्यादा अच्छे से सफाई होगी। ये देखिए इस तरीके से हमें इसे रब करने हैं, गोल्ड के जो चेन है ना ये बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो जाते हैं। देखिएगा आप लोग ज़रूर करके देखिएगा। तो आप यह की, क्या कीजिए, यहाँ पे चाहे पत्ती हो सके तो आप छान लीजिए या फिर ऐसे भी रहने दे सकते हो। तो यहाँ पे देखिए मैंने चेन डाला है और इयरिंग डाला है, अंगूठी डाला था। इसमें जो जितने भी रोज डेली वेयर जो होते हैं ना बहुत ही ज़्यादा गंदे हो जाते हैं डेली वेयर पहनने वाले। आप इस तरीके से इसकी सफाई करेंगे तो बहुत ही अच्छी से चमक आ जाएगी, शाइनिंग आ जाती है इसमें।
ये देखिए, तरीके से ट्राई करके ज़रूर देखिएगा फ्रेंड्स। देखिए थोड़ा सा कचरा लग रहा है देखने में, लेकिन आप लोग ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस तरीके से। देखिए कितने अच्छे से ये साफ हो रहा है। चलिए अब आपको इसे साफ मैं क्लीन पानी में साफ करके दिखा देती हूँ।
फ्रेंड्स अब आप लोग खुद ही देख सकते हैं हमारे गोल्ड चेन जो है, इयरिंग वगैरह कितने अच्छे से क्लीन हो चुके हैं, एकदम से चमक चुके हैं। आप लोग ये खुद ही देख सकते हैं कितनी अच्छी से इसमें शाइनिंग आ चुकी है। तो है ना ये कमाल के आइडिया, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करना। अच्छा लगे तो एक लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। बहुत ही अच्छे से क्लीन हो जाती है, आपको घर में ही मिनटों में थोड़ी सी मेहनत तो करनी ही पड़ती है हमें, अगर बचत करनी है तो इसकी अच्छी से सफाई हो जाती है, हमारे घर में ही काम हो जाता है। तो कैसा लगा ये आइडिया आप लोग ज़रूर बताइएगा। आशा करती है आइडिया आप लोग को अच्छे लगेंगे, यूजफुल लगे होंगे।